आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत ही सिंपल तरीके से aloo matar ka pulao, जो कि खाने में सबको जो है बहुत ही पसंद आता है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, मज़ेदार सी बनकर तैयार होती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। पुलाव बनाने के लिए यहाँ पर जो है मैंने एक पतीला ले लिया है। सबसे पहले दो से तीन टेबलस्पून हम इसमें तेल डाल देते हैं। तेल यहाँ पर हमारा गर्म हो चुका है। अब कुछ साबुत मसाले इसमें ऐड करेंगे। एक टीस्पून साजीरा लिया है, दो काली इलायची ली है, तीन से चार लौंग ली है, तेज़पत्ता लिया है, दालचीनी के दो से तीन टुकड़े लिए हैं, स्टार फूल लिए हैं और हरी इलायची ली है। इसके जो है हम तेल में डाल देते हैं और एक मिनट के लिए हम इसे जो है तेल में सौटे कर लेंगे। यहाँ पर सारे मसालों का फ्लेवर जो है अच्छी तरीके से तेल में आ चुका है। अब यहाँ पर जो है मैंने स्लाइस में कटी हुई प्याज ली है, दो मीडियम साइज़ की। इसे जो है हम तेल में डाल देते हैं और अच्छी तरीके से जो है हम इसे चला लेंगे। और प्याज को जो है हम हल्की सी गोल्डन ब्राउनिश होने तक अच्छी तरीके से जो है तेल में फ्राई कर लेंगे। प्याज यहाँ पर जो है हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, हमें ऐसी ही चाहिए। अब इसके बाद यहाँ पर जो है मैंने दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, ये हम इसमें डाल देते हैं। और अदरक लहसुन के पेस्ट को जो है हाई फ्लेम पर प्याज के साथ एक मिनट के लिए अच्छी तरीके से हम भून लेते हैं। अब अदरक लहसुन के पेस्ट को भी जो है हमने प्याज में जो है अच्छी तरीके से भून लिया है। आप देख सकते हैं एक कितना बढ़िया सा जो है इसमें कलर आ चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर जो है मैंने दो बड़ी साइज़ की लंबाई में कटी हुई टमाटर ली है, कुछ हरी मिर्च ली है बीच से स्लिट की हुई और करी पत्ता लिया है, ये हम इसमें डाल देते हैं। और इसे भी जो है हाई फ्लेम पर मसालों के साथ जो है अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। यहाँ पर हमने टमाटरों को भी जो है मसालों के साथ अच्छी तरीके से जो है भून लिया है। आप देख सकते हैं टमाटर भी जो है हमारे हल्के से जो है सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें कुछ मसाला पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ली है, ये हम इसमें डाल देते हैं। और एक से डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने धनिया पाउडर ली है, ये भी हम इसमें डालेंगे। और एक से डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने घर का पिसा हुआ गरम मसाला लिया है, ये भी हम इसमें डाल देते हैं। और जो है एक से डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैंने भुना हुआ जीरे का पाउडर लिया है, ये भी हम इसमें डालेंगे। और इन तमाम मसालों को जो है एक से दो मिनट के लिए टमाटरों के साथ जो है अच्छी तरीके से हम भून लेते हैं। यहाँ पर जो है मसालों की अच्छी तरीके से भुनाई हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद जो है यहाँ पर मैंने जो है हाफ कप पानी लिया है, ये हम इसमें डाल देते हैं और इसे आपस में अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर हमने तमाम चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से जो है मिक्स कर ली है। अब ढक्कन की मदद से ढककर जो है इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर टमाटरों के गलने तक हम अच्छी तरीके से पका लेंगे। यहाँ पर हमारे तीन से चार मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं। आप देख सकते हैं मसालों से जो है तेल रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। लगभग लगभग आधे मसाले भी जो है हमारे पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब इस स्टेज पर जो है यहाँ पर मैंने 200 ग्राम फ्रोज़न ग्रीन पीस लिए हैं, ये हम इसमें डाल देते हैं। और इसके बाद जो है यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की आलू लिए हैं, ये भी हम इसमें डाल देते हैं। इसे आपस में अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने जो है आपस में तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब टेस्ट के हिसाब से जो है हम इसमें नमक डालेंगे और इसे भी जो है हम अच्छी तरीके से आपस में मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर जो है हमारी सारी चीज़ें जा चुकी हैं, हमने आपस में इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स भी कर लिया है। अब दोबारा से जो है इसे ढक्कन की मदद से ढककर मसालों के साथ आलू और मटर के पकने तक जो है अच्छी तरीके से हम इसे लो फ्लेम पर पका लेंगे पाँच से आठ मिनट के लिए। यहाँ पर जो हमारे पाँच से आठ मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से मसालों से जो है तेल हमारा रिलीज़ हो चुका है। आप देख सकते हैं मसाले और सारी चीज़ें भी जो है हमारी कितनी बढ़िया तरीके से पक चुकी हैं। यहाँ पर हम आलू को चेक कर लेते हैं। आलू भी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से जो है हमारे पक चुके हैं। अब इसके बाद यहाँ पर जो है मैंने दो कप जो है घर के नॉर्मल राइस लिए हैं। इसे जो है मैंने 10 से 15 मिनट पहले जो है धुल कर भिगो कर रखा था। आप इसकी जगह पे जो है बासमती चावल भी ले सकते हैं। ये हम मसालों में जो है डाल देते हैं। और चावल को जो है मसालों के साथ एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम अच्छी तरीके से जो है आपस में मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर चावल को जो है हम बिल्कुल हल्के हाथों की मदद से जो है आपस में मिक्स कर लेंगे, क्योंकि चावल जो है हमने पहले से ही भिगो कर रखे थे, जो चावल हमारे काफ़ी अच्छी तरीके से भीग चुके हैं, इसलिए जो है हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि जो है चावल हमारे टूटे ना। यहाँ पर हमने जो है चावलों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब उसके बाद जिस माप के हिसाब से जो है हमने चावल लिया है, मैंने जो है इस गिलास के हिसाब से दो ग्लास जो है चावल लिए हैं, तो जो है हम इस ग्लास के हिसाब से चार ग्लास हम इसमें पानी डाल देते हैं।
दो कप हमने जो है चावल लिए हैं तो चार कप ही हम इसमें पानी ऐड किया है। अब इसे जो है हम आपस में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर जो है मैंने हैंडफुल जो है पुदीना और हरा धनिया लिया है, ये भी हम इसमें डालेंगे। इसे जो है बहुत ही बढ़िया सा जो है इसमें एक टेस्ट आएगा। एक दफ़ा जो है हम इसे अच्छी तरीके से आपस में मिक्स कर लेंगे और ढक्कन की मदद से इसे जो है ढककर हम तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पानी के सूखने तक अच्छी तरीके से पका लेंगे। यहाँ पर हमारे सात से आठ मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है लगभग चावलों का पानी जो है पूरी तरीके से सूख चुका है। एक दफ़ा चम्मच की मदद से हम इसे जो है ऊपर नीचे करते हुए आपस में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर जो है हम अपनी फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं और दोबारा से ढककर जो है इसे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे अच्छी तरीके से दम दे देते हैं। यहाँ पर हमारे सात से आठ मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चावलों में बढ़िया सी जो है स्टीम आ चुकी है। बढ़िया से दम होकर चावल हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा पुलाव हमारा बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा जो है पुलाव हमारा दिखाई दे रहा है। पुलाव बनकर हमारा यहाँ पर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब जो है हम हमारी गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। चलिए अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। गर्मा गर्म पुलाव को जो है हम अचार, प्याज, टमाटर के सलाद के साथ जो है सर्व करेंगे। आप जो है गर्मा गर्म इसके साथ जो है पापड़ भी सर्व कर सकते हैं और प्लेन रायता की जगह जो है दही का रायता भी जो है आप इसके साथ खा सकते हैं। बहुत ही पुलाव जो है इन तमाम चीज़ों के साथ खाने में मज़ेदार सा लगता है। यहाँ पर बढ़िया सी हमारी aloo matar pulao की प्लेट बनकर बिल्कुल जो है तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं। आप जो है मेरी इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। अपना खूब सारा ख्याल रखें।